क्या आप कभी ये सोच सकते हैं कि कोई वैक्ति खौलते हुए तेल में अपना हाथ डाल करके पकवान बनाता हो और उसे कुछ भी नहीं होता हो सुनने में ये घटना पर यकीन करना मुश्किल होगा पर ये सच है दरसल धौलपूर के महराजपूर निवासी मुकेश कुश्वाहा पिछले कई सालों से यह कारनामा कर रहे हैं उनके हाथ से बनी कोई कचोडिया खाने के लिए लोग दूर दूर से आते हैं सुरुआती दिनों में मुकेश हलवाई के काम करने के लिए चाते थे उन्होंने कई सालों तक वहाँ काम भी किया तो उन्होंने उबलते तेल में उगले डाली और उन्हें पता चला कि उन्हें गरम तेल का कोई भी असर नहीं होता फिर मुकेश ने अपनी दुकान खोली जिसके बाद वह बिना चलनी के मदद से ही समोसे और कचोणिया बनाने लगे तो देखते ही देखते लोग उनके इस हुनर के कायल हो गए जिस वज़ा से उन्हें देखने के लिए लोग दूर दूर से आते हैं और साथ ही उनके हाज से बने स्वादिष्ट पकवान का स्वाद भी लेते थे मुकेश के इस अनोके हुनर के चलते उनकी दुकान में लोगों की भीर लगी रहती है और इसकी वज़ा से उनकी अच्छी खासी कमाई भी हो जाती है नेक्स्ट नाइन न्यूस डूम से प्रयांकार आज की रिपोर्ट